Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। सो इन दिस वीडियो अब हम लोग बात करेंगे पैरासाइटोलॉजी, जो कि bsc5thsemesterzoologypaper1 की यूनिट 5 है, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट 30 क्वेश्चंस के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पर इस यूनिट में आपको केवल पै-, आ, साइ-, जितने भी पैरासाइट्स हैं ना उनके बारे में ही आपको पढ़ना है, उन्हीं के बारे में आपको जानना है। ठीक है, देखिए, which vector transmit Trypanosoma brucei to humans. ठीक है, तो सीसी फ्लाई जो है यही क्या करता है, आ, ट्रिपैनोसोमा ब्रूस को मानव में संचारण करने का, स-, संचारण करने वाला ये वाहक है। ठीक है, what is the disease caused by Trypanosoma cruzi? तो ट्रिपैनोसोमा क्रूजी के द्वारा चगास नाम का डिसीज जो है, चगास रोल रोग ये होते हुए दिखाई देता है। Which type of Trypanosoma is found in the salivary gland of the tsetse fly? तो जो सीसी मक्खी है उसकी लार ग्रंथियों में ट्रिपैनोसोमा का कौन सा चरण उपस्थित होता है, आपको ये बताना है। तो ईपी मैस्टिगोगॉट जो है ये प्रेजेंट होता है, याद रखिएगा। What is the primary symptom of African sleeping sickness? African निद्रा रोग का मुख्य लक्षण क्या होता है, आपको ये बताना है। तो disruption of sleep wake cycle, नींद और जगने के चक्र में जो डिस्टर्बेंस आती है ना, वही आपका ये सबसे प्राइमरी लक्षण होता है अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस का। ठीक है, which immune in evasion mechanism is used by Trypanosoma brucei? ठीक है, तो ट्रिपैनोसोमा ब्रूसी किस प्रति, प्रतिरक्षा, आ, प्र-, परिहार तंत्र का उपयोग करता है? तो एंटीजेनिक वेरिएशन का ये उपयोग करता है। So the option A is right. Okay, what is the control measure for African sleeping sickness? तो अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस को नियंत्रण करने के लिए क्या उपाय किया जा सकता है? आप इंसेक्टिसाइड का यूज करो जिससे सीसी फ्लाई मर जाए, तो ना रहेगी बांस, ना बजेगी बांसुरी, ना रहेगा सीसी फ्लाई, ना होगा अफ्रीकन स्लीप, अ, स्लीपिंग सिकनेस जैसी कोई बीमारी। ठीक है, तो इंसेक्टिसाइड का यूज करिए, सीसी फ्लाई को आप मार दीजिए, कोई बीमारी होगी ही नहीं। What type of reproduction occurs in Trypanosoma in human? तो जब ह्यूमन में ट्रिपैनोसोमा होता है तो कौन सा उसमें रिप्रोडक्शन पाया जाता है, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो बाइनरी फिजन जो है, द्विविखंडन जो है वो देखने को मिलता है ट्रिपैनोसोमा में। Which drug is used for the treatment of early stage African sleeping sickness? तो पेंटाएमाडिन जो है ये इसका यूज करते हैं हम लोग अर्ली स्टेजेस में जब किसी को अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस हुई हो। नाम से पता चल रहा है कि ये बीमारी अफ्रीका में ही होने वाली है, इंडिया में नहीं होने वाली है, क्योंकि हमारे इंडिया में सीसी फ्लाई नामक कोई, आ, पैरासाइट यहाँ पे नहीं पाया जाता है। डैट इज वाई वहाँ पाया जा रहा है तो वहीं पर ये बीमारी हो रही है। What is the infective stage of Giardia लैम्बिया, लैमिल, लैम्बलिया, ठीक है। तो जियार्डिया का, अ, इन्फेक्टिव स्टेज जो है वो सिस्ट है। जब वो सिस्ट वाले स्टेज में रहता है तो वो सबसे ज़्यादा इन्फेक्टिव स्टेज होती है। मेरे पास ना पैरासाइटोलॉजी में तीन है, ट्रिपैनोसोमा है, जियार्डिया और एक और है। इन तीनों की बहुत अच्छी नोट्स मैंने रखी हुई है, ठीक है। मैं उसे टेलीग्राम पे सेंड करूंगी। बहुत शॉर्ट और बहुत एक होता है ना एग्जैक्ट लाइन बाय लाइन जो याद करना है, जो समझना है, वो मैंने लिख के रखा हुआ है, तो मैं उसको आपको, आ, शेयर करूंगी टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम आप ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Which organ is primarily affected by Giardia infection? So small intestine जो है यही सबसे ज़्यादा अफेक्ट होती है। फिर what disease is caused by Giardia lamblia? तो giardiasis. Okay, how is Giardia lamblia transmitted? Faecal oral route से। Okay, now what is the characteristic symptom of giardiasis? तो स्टीएट्रो, एक मिनट, ये क्वेश्चन वैसे आपसे पूछा नहीं जाएगा, इसको छोड़ दो। Which diagnostic test is used for giardiasis? हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टूल एग्जामिनेशन। ओके, उसके अलावा which drug is commonly used to treat giardiasis? तो कौन सी ड्रग को हम यूज करते हैं? तो मेट्रोनीडाजोल, मेट्रोनीडाजोल जो, जो है इसका यूज करते हैं। देखो इस वीडियो में मैं क्वेश्चंस को बहुत जल्दी जल्दी बता रही हूँ, आंसर भी बता रही हूँ, because ऑलरेडी मैंने आपके zoology paper 1 का यूनिट 1 से यूनिट 8 तक पूरा पढ़ा दिया है। मैंने free of cost under ABC batch मैंने सब कुछ पढ़ाया है, सब कुछ आपको मेरे यूट्यूब चैनल sciencewaali पे मिल जाएगा। आप सिर्फ यूट्यूब पे सर्च करो abcbatchbysciencewaali, आपको सारे टॉपिक्स जो हैं आपके, अ, क्लास से रिलेटेड मिल जाएगा, ठीक है। तो सारे टॉपिक्स को आप बहुत ही इजी वे में हलवा क्लियर कर सकते हो, पढ़ लो। Okay, what is the shape of the trophozoite of Giardia lamblia? तो जियार्डिया लैम्बिया का जो शेप है ना वो पियर शेप का, नाशपाती के आकार का आपको ये देखने को मिलता है। What is the most effective way to prevent giardiasis? तो आप प्रॉपर वाटर फिल्टरेशन करो, आपको उससे बचाव मिलेगा। What is the disease caused by Wuchereria bancrofti? तो वुचेरिया बैंक्रॉफ्टाई के द्वारा फिलिरियासिस होता है, इस चीज को भी याद रखना है आपको, ठीक है। आ, which vector transmit Wuchereria bancrofti? तो सी जो है Culex mosquito, this is the right answer. What is the infective stage of Wuchereria bancrofti? तो एल थ्री लार्वा जो है, this is the infective stage. Now where do adult Wuchereria bancrofti worm primarily reside in humans? तो lymphatic vessels. What is the common symptom of lymphatic filariasis? तो लिम्फेडेमा जो है, दिस इज द एक मतलब एक कॉमन सामान्य लक्षण यही होता है।
Which diagnostic test is used for filariasis? तो ब्लड स्मीयर ऑफ माइक्रोफिलरी इसका यूज करते हैं। This section is very important. Parasitology के 30 के 30 क्वेश्चंस आपकी कॉपी में नोट डाउन होना चाहिए वन लाइनर वे में, क्योंकि ये सारे टॉपिक्स, ये जितना मैं आपको यहाँ पे क्वेश्चन बता रही हूँ, this all are very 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 important for your mcqs। तो इन सभी को बिल्कुल रट के जाना। Okay, which drug is effective against Wuchereria bancrofti? So all of the above, जितना भी है यहाँ पे लिखा हुआ सभी के सभी इंपॉर्टेंट है। Okay, what is the long term complication of filariasis? तो फिलेरियासिस का लॉन्ग टर्म है हाइड्रोसील, ओके, जो कि मेल में आपको देखने को मिलता है। How can lymphatic filariasis be controlled? तो मास ड्यूरिंग एडमिनिस्ट्रेशन, बिल्कुल, मॉस्किटो कंट्रोल, इंप्रूव सैनिटाइजेशन, तो all of the above is your right answer. 27th question है, what is the defective host of Wuchereria bancrofti? तो वो डिफेक्टिव होस्ट है ह्यूमन, डिफेक्टिव नहीं एक्चुअली डेफिनेटिव, जो कि इसका होस्ट होता है वुचेरिया का, वो ह्यूमन है, डिफेक्टिव नहीं definitive. Okay, what is the primary reservoir of, uh, Wuchereria bancrofti? Human, मनुष्य। What is the periodicity of Wuchereria bancrofti microfilariae in the blood stream? So she is nocturnal. Nocturnal होता है, ठीक है। Uh, which stage of Wuchereria bancrofti is transmitted by mosquito? So L3 larva. देखो ये जो पूरा पैरासाइटोलॉजी है ना, इसका वन शॉट मैंने प्रोवाइड किया है, पूरा वन शॉट में ही मैंने आपको सब कुछ पढ़ाया हुआ है, तो मुश्किल से एक घंटे की वीडियो है, देख लेना, सारे के सारे टॉपिक्स हलवा क्लियर हो जाएँगे। और यहाँ जितने क्वेश्चंस लग रहे होंगे ना कि यार ये तो मुझे आ ही नहीं रहा है, वो पढ़ने के बाद आप यहाँ पे एक भी क्वेश्चन छूटेगा ही नहीं आपसे, सारे के सारे सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो थ्योरी वाला वन शॉट देख लेना और ये क्वेश्चंस देख लेना, बस खत्म है, इतनी प्रिपरेशन बहुत है आपके लिए। ओके, सो अब हम लोग यूनिट, अ, 6 जो है उसको देखेंगे। अभी कुछ ही टाइम बाद मैं वो भी वीडियो अपलोड करूँगी वेक्टर एंड पेस्ट की, तो इसके भी क्वेश्चंस मैं सॉल्व करा दूँगी। एंड इसी तरह आज आपके 3 यूनिट के mcqs मैं प्रोवाइड कर दूँगी। सो प्लीज़, बहुत मेहनत लगती है चीज़ों को बनाने में, समझाने में, वीडियो अपलोड करने में, तो प्लीज़ अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के पास, अपने फ्रेंड्स, कलीग्स, जूनियर, सीनियर सभी तक इस वीडियो को पहुंचाइए और जल्दी से जल्दी इस चैनल को 50 के तक भी पहुंचाइए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, be happy, bye bye.